कोरोना वाइरस केर की वज़े से दिपिका पाडुकों ने अपने पारिस छिप को किया कैंसिल दिपिका इस साल पारिस फैशन वीक का नहीं बन पाएंगी हिस्सा रिपोर्ट्स के मताबिक दिपिका पाडुकों को उनके एक लगजूरियस ब्रैंड ने पारिस फैशन वीक में हिस्सा लेने के लिए इनवाइट किया था दिपिका ने इस ट्रिप के लिए पूरी प्रेपरेशन भी कर ली थी लेकिन लास्ट मॉमिंट पर दिपिका को ये ट्रिप कैंसल करनी पड़ी दरसल डेडली कोरोना वाइरस के बढ़ते मामलों से दिपिका कंसरंड है और दिपिका के स्पोक्सपर्सन का कहना है कि गफ्मिंट के रीसिंटली रिलीज हुए गाइडलाइन्स को ध्यान में रखते हुए उन्होंने ये बड़ा फैसला लिया है वैसे सिलेब्स कोरोना वाइरस के बढ़ते खत्रों को देखते हुए अपनी शूटिंग से लेकर अपने इवेंट्स को प्लान कर रहे हैं गफ्मिंट ओफ इंडिया ने इंडियन सिटिजन्स से अपील की है कि वो बहुत जरूरी होने पर ही कोरोना वाइरस अफेक्टिट कांट्रीज को विजिट करें दिपिका पडुकोन की फिल्म्स की बात करें तो वो फिल्म 83 में रनवीर सिंग के साथ नजर आएंगी हाल ही में दिपिका पडुकोन ने इस फिल्म से अपना फर्स्ट लुक रिवील किया था जिसे ओडियन्सेज ने काफी पसंद किया था लेकिन दिपिका के कैप्शन को लेकर उन्हें काफी ट्रोल भी किया गया था वैसे दिपिका अपनी फिल्म छपाक को लेकर हुई कॉंट्रोवर्सी के बाद पब्लिक इवेंट्स पर बहुत कम ही नजर आ रही है हाल ही में हुए मिर्ची म्यूजिक अवार्ड्स नाइट पर उन्हें स्पॉत तो किया गया था लेकिन दिपिका ने यहां मीडिया से इंटरैक्ट नहीं किया था इट सीम्स दिपिका पाड़को ने फिलहाल मन बना रखा है कि 83 की रिलीस से पहले वो और किसी कॉंट्रोवर्सी में नहीं फसने वाली watch e-town news monday to friday at 9 30 pm only on zoom